नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बुधवार को श्री राम जन्मभूमि का शिलान्यास के बाद उन्होंने कहा कि राम मंदिर राष्ट्रीय एकता और राष्ट्रीय भावना का प्रतीक है और इससे समूचे अयोध्या क्षेत्र की अर्थव्यवस्था में सुधार होगा। उन्होंने कहा कि जिस प्रकार स्वतंत्रता दिवस लाखों बलिदानों और स्वतंत्रता की भावना का प्रतीक है, उसी तरह राम मंदिर का निर्माण कई पीढ़ियों के अखंड तप, त्याग और संकल्प का प्रतीक है। पीएम मोदी ने कहा कि मंदिर राष्ट्रीय एकता और राष्ट्रीय भावना के प्रतीक के साथ साथ करोड़ों लोगों की सामूहिक शक्ति का भी प्रतीक बनेगा। गढ़वा बाजार में सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं। गढ़वा जिला के श्री बंशीधर नगर के सगमा प्रखंड में कोरोना वायरस की वजह से धारा 144 लगा हुआ है, जिसके बावजूद भी लोग सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं कर पा रहे हैं। साथ ही साथ मास्क का भी इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। 15 अगस्त को पारा शिक्षक करेंगे आत्मदाह। राज्य के palamu के दो प्रखंडों के चार सौ बावन पारा शिक्षक ऐसे हैं जो सेवा तो दे रहे हैं, लेकिन उन्हें मानदेय नहीं मिल रहा। पिछले डेढ़ साल से उनके मानदेय बंद है। ऐसे में पारा शिक्षकों ने मुख्यमंत्री को पत्र लिखकर 15 अगस्त को आत्मदाह की धमकी दी है। पारा शिक्षकों की नियुक्ति गलत बताकर 2019 में ही स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने सेवा मुक्त करने का निर्देश जारी किया था। झारखंड में आज नौ सौ अठहत्तर नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो गोड्डा से तीन सौ उनचालीस, रांची एक सौ इकतालीस, बोकारो इकहत्तर, पूर्वी सिंहभूम बहत्तर, palamu इक्यावन, देवघर पैंतीस, पश्चिमी सिंहभूम चौंतीस, पाकुड़ तैंतीस, खूंटी सत्ताईस, Hazaribag सत्ताईस, dumka छब्बीस, साहेबगंज पच्चीस, सिमडेगा सत्रह, गढ़वा सोलह, लातेहार चौदह, गुमला बारह, सरायकेला नौ, गिरिडीह सात, धनबाद छः, कोडरमा छः, जामताड़ा चार, चतरा चार, लोहरदगा से दो हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या पंद्रह हजार अड़तालीस है, जबकि अंठावन सौ छब्बीस लोग स्वस्थ हुए और एक सौ इकतालीस की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या उन्नीस लाख तिरसठ हज़ार दो सौ उनचालीस है, जबकि तेरह लाख सत्ताईस हज़ार दो सौ लोग स्वस्थ हुए और चालीस हज़ार सात सौ उनचालीस की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस छप्पन हज़ार छः सौ छब्बीस मिले हैं, जबकि पैंतालीस हज़ार पाँच सौ चालीस लोग स्वस्थ हुए और नौ सौ उन्नीस की मृत्यु हुई है। राज्य में बारह संक्रमितों की मृत्यु हुई है, जो पूर्वी सिंहभूम से छः, रांची से तीन, पश्चिमी सिंहभूम से एक, खूंटी से एक व गिरिडीह से एक की मृत्यु हुई है। एक्टिव केस इस प्रकार हैं: रांची अठारह सौ तेरह, पूर्वी सिंहभूम सत्रह सौ चार, धनबाद पाँच सौ बत्तीस, गोड्डा चार सौ इक्कीस, Hazaribag चार सौ बारह, देवघर तीन सौ सतासी, कोडरमा तीन सौ उनसठ, गढ़वा तीन सौ पाँच, palamu तीन सौ, गुमला दो सौ छियासी, रामगढ़ दो सौ इक्यासी, पश्चिमी सिंहभूम दो सौ बासठ, लातेहार दो सौ बयालीस, चतरा दो सौ सोलह, पाकुड़ दो सौ तेरह, खूंटी दो सौ सात, साहेबगंज दो सौ दो, सरायकेला एक सौ अस्सी, सिमडेगा एक सौ अड़तालीस, dumka एक सौ पच्चीस, बोकारो दो सौ तेरह, गिरिडीह एक सौ। आदिवासियों की रग रग में है श्री राम, बाबूलाल मरांडी। भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि आदिवासी समाज के रग रग में प्रभु राम बसे हैं। चौदह बरस तक राम वनवास में रहे और आदिवासियों के बीच रहे। राम ने ना तो अयोध्या से सेना लाई थी और ना ही जनकपुरी सी।
नौकरी देना सरकार की प्राथमिकता, hemant Soren. मुख्यमंत्री hemant Soren ने कहा कि प्रमुख विपक्षी दल एक झूठी एवं भ्रामक खबर चला रही है, जिसके अनुसार अगले तीन वर्ष तक कोई नियुक्ति नहीं होगा। यह बिल्कुल झूठी एवं भ्रामक खबर है एवं इस पर आप सब ध्यान न दें। सीएम ने कहा कि झूठ बोलना, बार बार झूठ बोलना भाजपा की पहचान रही है, पर अब वे अपने रघुवर सरकार के समय के जन विरोधी खबरें हमारे मत्थे डाल रहे हैं। बेरोजगारों को उनका हक देना सरकार का प्राथमिकता है और हम उसे जरूर पूरा करेंगे। मुख्यमंत्री और उनकी पत्नी की जांच रिपोर्ट निगेटिव। मुख्यमंत्री hemant Soren और उनकी पत्नी कल्पना सोरेन व झामुमो अध्यक्ष शिबू सोरेन की मंगलवार को फिर से कोरोना जांच हुई। तीनों की रिपोर्ट निगेटिव आई है। आपको बता दें कि सीएम आवास के सत्रह कर्मचारी के कोरोना संक्रमित पाए जाने के बाद सीएम आवास के 40 लोगों के सैंपल लिए गए थे। लालू यादव को रिम्स निदेशक के बंगले में किया गया शिफ्ट। लालू प्रसाद यादव को रिम्स के निदेशक के बंगले में शिफ्ट कर दिया गया है। दरअसल लालू के सेवादार कोरोना संक्रमित पाए गए। इसके अलावा लालू को इलाज के लिए जिस पेइंग वार्ड में रखा गया था, वहां नीचे के फ्लोर पर कोरोना संक्रमित पेशेंट के लिए कोविड वार्ड बनाया गया था। इसके चलते लालू प्रसाद को भी कोरोना संक्रमण का खतरा था, जिसे लेकर उन्हें अलग शिफ्ट कर दिया गया। कांस्टेबल नियुक्ति में हाई कोर्ट ने खारिज की याचिका। झारखंड हाई कोर्ट में कांस्टेबल नियुक्ति के मामले में अदालत ने सरकार के निर्णय को सही मानते हुए उनकी याचिका को खारिज कर दिया है। बुधवार को छह माह बाद निकाले गए अभ्यर्थियों की याचिका पर सुनवाई हुई। कोर्ट ने अपने आदेश में कहा कि पूर्व में कोर्ट के आदेश पर बनी एक्सपर्ट मेडिकल बोर्ड की जांच में आपकी रिपोर्ट अनफिट है। ऐसे में राज्य सरकार का निर्णय सही है। इसको लेकर संतोष कुमार व अन्य ने हाई कोर्ट में याचिका दाखिल की थी। संक्रमित मरीज को नहीं करना होगा इंतजार, 48 घंटा में पूरी होगी कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग। अब किसी व्यक्ति के कोरोना संक्रमित पाए जाने पर उसके संपर्क में आने वाले सभी लोगों की 24 या 48 घंटे के भीतर पहचान कर उसकी जांच कराई जाएगी। पॉजिटिव रिजल्ट आने के बाद संक्रमित को अधिक समय तक इंतजार नहीं करना पड़ेगा। आपको बता दें कि हाल ही के दिनों में कोरोना के संक्रमण बढ़ने, संक्रमित मरीजों की पहचान लंबित रहने तथा इसे लेकर लगातार शिकायतें मिलने के बाद राज्य सरकार ने पहली बार कोरोना टेस्टिंग ट्रेसिंग तैयार किया है। प्रत्येक पंचायत में एक सप्ताह के अंदर डेढ़ सौ श्रमिकों को मिलेगा रोजगार। मनरेगा कर्मियों की हड़ताल से प्रभावित श्रमिकों के रोजगार लक्ष्य को पुनः प्राप्त करने के लिए ग्रामीण विकास सचिव आराधना पटनायक ने कड़े निर्देश दिए हैं। आपको बता दें कि सभी उप विकास आयुक्त के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के दौरान उन्होंने स्पष्ट निर्देश दिया है कि सभी पंचायतों में एक सप्ताह के भीतर 100 से 150 श्रमिकों का नियोजन किया जाए।
डाक विभाग के कारण कैदियों को जमानत के बाद भी रिहाई का इंतजार। कोरोना संकट को देखते हुए एक ओर जहां सुप्रीम कोर्ट जेल में बंद कैदियों की संख्या कम करने की बात कह रहा है, वहीं दूसरी ओर कोर्ट का रिलीज आदेश पोस्ट से भेजे जाने के कारण हो रही देरियों से कैदियों को दो से तीन हफ्ते तक अतिरिक्त जेल में रहना पड़ रहा है। रांची के होटवार जेल में संपूर्ण लॉकडाउन। रांची के बिरसा मुंडा होटवार जेल में चौवन लोगों के संक्रमित होने के बाद जेल का नियम कानून अगले आदेश तक बदल दिया गया है। आपको बता दें कि जेल आईजी वीरेंद्र भूषण की अध्यक्षता में हुई जेल अधीक्षकों की बैठक में संक्रमण रोकने के लिए कई अहम निर्देश लिए गए। जेल आईजी के अनुसार आज से होटवार जेल में पूर्ण लॉकडाउन घोषित कर दिया गया है। एएसआई हत्याकांड में डीजीपी से भी शिकायत। लालू प्रसाद यादव की सुरक्षा में तैनात एएसआई कामेश्वर रविदास की हत्या के मामले में गिरफ्तारी के बाद पुलिस को ही चुनौती दी गई। पुलिस वालों के खिलाफ कोर्ट में केस दर्ज कराया गया। आपको बता दें कि इसके अलावा राज्य के डीजीपी से भी पुलिस की भूमिका पर सवाल उठाते हुए झूठे केस में फंसाने का आरोप लगा शिकायत दर्ज कराई गई है। अनिश्चितकालीन हड़ताल पर गए अनुबंध कर्मी। सेवा स्थायी करने की मांग को लेकर झारखंड अनुबंध पारा चिकित्सा कर्मी संघ ने आंदोलन तेज कर दिया है। आपको बता दें कि सभी अनुबंध कर्मी बुधवार से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर चले गए हैं। इससे स्वास्थ्य व्यवस्था पर असर दिखने को मिला है। जरूरतमंदों को रोजगार देकर सरकार रोकेगी पलायन, श्रम मंत्री। झारखंड के श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने कहा है कि चतरा उद्योग व शिक्षा के क्षेत्रों में भी पहचान बना रहा है। हालांकि कोरोना काल में विकास की रफ्तार धीमी हो गई है। अनलॉक व लॉकडाउन समाप्त होने के बाद क्षेत्र में विकास की गंगा बहेगी। भूमि पूजन पर पूरे झारखंड में जले दीप, मनी दीपावली। अयोध्या में राम जन्मभूमि पूजा के उपलक्ष्य में पूरे झारखंड में दीप जगमगा उठे। जिस प्रकार अयोध्या वासियों ने भगवान राम के वनवास से लौटने पर दीपक मनाकर स्वागत किया था, उसी प्रकार झारखंड में भी रहने वाले राम भक्तों ने दीप जलाकर और आतिशबाजी कर राम मंदिर भूमि पूजन कार्यक्रम पर अपनी खुशियों का इजहार किया। मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम के गुणों और पद चिन्हों पर चलना ही राष्ट्रधर्म, बन्ना गुप्ता। झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने श्री राम जन्मभूमि पर मंदिर निर्माण के शिलान्यास और भूमि पूजन पर खुशी जाहिर करते हुए कहा है कि पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी जी के हाथों से हुई शुरुआत को आज मंजिल मिली है। उन्होंने कहा कि देश की गौरवशाली परंपराओं और हमारी आस्था के प्रतीक भगवान श्री राम के मंदिर निर्माण के लिए देशवासियों को ढेर सारी बधाई और शुभकामनाएं।
झारखंड में धूमधाम से मनाया गया दीप उत्सव, दस लाख दीप जलाए। विश्व हिंदू परिषद के प्रांत मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र साहू ने कहा कि श्री राम जन्मभूमि मंदिर निर्माण के चार सौ बानवे वर्ष का प्रतीक्षा बुधवार को समाप्त हो गया। रामलला का भव्य निर्माण मंदिर निर्माण का भूमि पूजन एवं कार्यारंभ के साथ ही पूरे विश्व पटल में एक इतिहास रचा गया। कांग्रेस की आस्था मंदिर निर्माण में शुरू से रही, रामेश्वर उरांव। अयोध्या में राम मंदिर निर्माण को लेकर भूमि पूजन के मौके पर बुधवार को प्रदेश कांग्रेस भवन सहित सभी जिला मुख्यालयों में अवस्थित पार्टी कार्यालय में दीप प्रज्वलित किया गया। पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष रामेश्वर उरांव ने कहा कि कांग्रेस की आस्था मंदिर निर्माण में शुरू से ही रही है। खूंटी उपायुक्त ने आकांक्षी जिला योजना के विकास कार्यों की समीक्षा की। खूंटी उपायुक्त शशि रंजन ने बुधवार को अपने कार्यालय कक्ष में आकांक्षी जिला योजना अंतर्गत किए जा रहे विकास कार्यों की समीक्षा की। समीक्षा बैठक की अध्यक्षता करते हुए उपायुक्त ने शिक्षा, स्वास्थ्य, कृषि सहित विभिन्न क्षेत्रों में सुधार के लिए लगातार प्रयास करने का निर्देश दिया। बाबा बासुकीनाथ मंदिर में 300 श्रद्धालुओं को दर्शन की अनुमति। बाबा बासुकीनाथ सभागार में मंदिर श्रद्धालुओं के लिए खोलने के संबंध में जिला प्रशासन एवं मंदिर प्रबंधन समिति की बैठक आयोजित हुई। बैठक की अध्यक्षता डीसी राजेश्वरी बी ने की। बैठक को संबोधित करते हुए डीसी ने कहा कि संक्रमण को ध्यान में रखते हुए सरकार के दिशा निर्देश पर वासुकी मंदिर 22 मार्च से ही आम लोगों के लिए बंद है। उन्होंने कहा कि श्रद्धालुओं को दर्शन कराने के लिए जिला प्रशासन द्वारा तैयारी की जा रही है। प्रत्येक सोमवार को सुबह छः बजे से दोपहर बारह बजे तक सीमित संख्या में श्रद्धालु दर्शन कर सकेंगे। छठी जेपीएससी नियुक्ति पर रोक से हाई कोर्ट का इनकार। झारखंड हाई कोर्ट ने छठी जेपीएससी के सफल अभ्यर्थियों की नियुक्ति पर रोक लगाने से इनकार कर दिया है। अदालत ने इस मामले को भी अन्य लंबित मामलों के साथ सुनवाई करने का निर्देश दिया है। हाई कोर्ट के justice doctor S N Pathak की अदालत में झारखंड लोक सेवा आयोग की छठी सिविल सेवा परीक्षा के परिणाम रद्द करने व सफल अभ्यर्थियों की नियुक्ति पर रोक लगाने की मांग वाली याचिका पर बुधवार को सुनवाई की। बंगाल की खाड़ी में आए निम्न दाब का असर झारखंड पर आज से कम होगा। राज्य के पश्चिमी तथा दक्षिणी जिलों में कहीं कहीं गर्जन और बारिश हो सकती है। शेष हिस्सों में इसका असर होगा। आपको बता दें कि मंगलवार रात से लेकर बुधवार तक मानसून सक्रिय रहा है। झारखंड के कई इलाकों में अच्छी बारिश हुई। सबसे अधिक बारिश सिमडेगा जिला में हुई है।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों को व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें। आप कमेंट में अपना सुझाव दे सकते हैं।